नमस्कार, दिन भर की तमाम बड़ी और अहम खबरों के साथ मैं हूँ टीना झा। शुरुआत करते हैं हेडलाइंस से। राज्यसभा में आज देर शाम तक चला कामकाज। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा संशोधन विधेयक समेत दो विधेयकों को मंजूरी। शून्यकाल और प्रश्नकाल के सुचारू संचालन के बाद सभापति एम वेंकैया नायडू ने की सदस्यों की सराहना। जम्मू कश्मीर में लोकसभा चुनाव के साथ विधानसभा चुनाव के लिए केंद्र सरकार तैयार। राज्यसभा में गृहमंत्री राजनाथ सिंह ने कहा, चुनाव आयोग पर निर्भर है फैसला। प्रश्नकाल में विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने रफाल मामले में विवाद को बताया कांग्रेस के दिमाग की उपज। कार्यवाही बाधित करने वाले सांसदों के खिलाफ लोकसभा अध्यक्ष ने आज भी की सख्त कार्रवाई। एआईएडीएमके और टीडीपी के 21 सांसदों को लगातार चार बैठकों के लिए किया निलंबित। कल भी एआईएडीएमके के 24 सांसदों पर हुई थी कार्रवाई। गतिरोध के चलते कार्यवाही दिन भर के लिए स्थगित। न्यू इंडिया की जरूरतों को पूरा करने के लिए वैज्ञानिक आविष्कारों की ली जा सकती है मदद। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जालंधर में 106वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का किया उद्घाटन। कहा, कम कीमत पर तकनीक के कारगर इस्तेमाल के लिए बढ़ाना होगा फोकस। राज्यसभा के लिए निर्वाचन मामले में बढ़ी कांग्रेस सांसद अहमद पटेल की मुश्किलें। सुप्रीम कोर्ट ने खारिज की हाईकोर्ट में सुनवाई पर रोक लगाने से जुड़ी याचिका। निर्वाचन के खिलाफ गुजरात हाईकोर्ट में चल रही है सुनवाई। राज्यसभा में आज काफी कामकाज पूरा किया गया। देर शाम तक चली कार्यवाही में राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा संशोधन विधेयक के अलावा निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार संशोधन विधेयक को पारित किया गया। इससे पहले जम्मू कश्मीर में राष्ट्रपति शासन लगाए जाने को लेकर सदन में परिनियत संकल्प पर सार्थक चर्चा हुई। राज्यसभा की कार्यवाही शुरू होते ही आज सभापति एम वेंकैया नायडू ने सांसदों से शीतकालीन सत्र के बाकी बचे दिन में सार्थक तरीके से कार्यवाही चलाने में सहयोग की अपील की। उन्होंने सदस्यों से आसन की ओर से दिए गए आदेशों का पालन करने की भी बात कही। सभापति ने सदन की कार्यवाही बाधित ना हो, इसके लिए अपनी ओर से बार-बार किए गए प्रयासों का भी जिक्र किया।
I appeal to every one of you, please cooperate. And yesterday what happened, I feel very sad uh, that once the chair says something, it should be followed by members. There is no way. And uh, if members are saying, no, we don't follow, then how do you expect the house to function? One or two or ten or that's not the issue. This party or that party is not the issue. Then action. People are saying, one section is saying, why you are not taking action? Why you are silent? And some people have gone to the extent of saying, giving interviews. The chairman is not doing anything. For the information of this house, August House, I would like to tell, I have spoken to those members who are agitated more than 10 times. I want to put it on record for the country and also for the parliament to know. More than 10 times, it may be much more also. Then I have called some of them individually. Normally that's not done. We talk to the leaders. Called them individually, talk to them. Then I have talked to the other opposition leaders also during the course of the morning meetings and also subsequently. Leader of the house also had a meeting earlier on this subject. Then yesterday, because there was a suggestion that if the minister comes and clarifies the situation, issue will be resolved. Minister was there somewhere in a conference. I just practically, I summoned him and he came to make a statement. That was objected to. Okay, that can be one view. I was keen to take action yesterday. Leader of the opposition, other leaders, seniors, they came to me, they came to me. Yeah, मैं वही कह रहा हूँ तो इसलिए मेरा कमरे में आके मुझे कहा सर एक बार प्रयास करेंगे अच्छा नहीं मुझे भी अच्छा नहीं लग रहा कि sending out some member is it a happy thing for me? Why should I do? After all, you are all, I am the custodian of the members. So I, with all my, this thing, agony of the people, I am only speaking about the agony of the people. And then appealing to all sections of the house, please allow the house to function. Whatever you want to say through a way of a resolution or through a notice which is permitted, please make your submission and have the arguments and counter arguments. That is real democracy. So keeping that in mind, I would once again appeal to all the honorable members to please follow the rules and procedures for the coming days and then perform us even at the last moment.
सभापति एम वेंकैया नायडू की अपील के बाद आज शीतकालीन सत्र के दौरान पहली बार राज्यसभा में शून्यकाल और प्रश्नकाल की कार्यवाही सुचारू तरीके से चली। राज्यसभा के सभापति एम वेंकैया नायडू ने शून्यकाल और प्रश्नकाल के एजेंडे में शामिल सभी विषयों को पूरा करने के लिए सांसदों की तारीफ की। सदस्यों ने भी सभापति का आभार व्यक्त किया।
गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने आज संसद में कहा कि केंद्र जम्मू और कश्मीर में विधानसभा चुनाव कराने को तैयार है। राज्य में राष्ट्रपति शासन को सदन की मंजूरी के बीच उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार ने जम्मू कश्मीर को बड़े आर्थिक पैकेज से लेकर रोजगार के मौके मुहैया कराए हैं, जिससे वहां के लोगों को मुख्य धारा में लाने में मदद मिल रही है। कश्मीर में शांति के लिए सरकार सभी पक्षों से बातचीत के लिए भी तैयार है। केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने गुरुवार को राज्यसभा को उन सभी परिस्थितियों की जानकारी दी जिनके चलते वहां राष्ट्रपति शासन लगाना पड़ा। नेता सदन अरुण जेटली ने चर्चा में हस्तक्षेप करते हुए कहा कि आजादी के बाद कभी भी कश्मीर के मुद्दे को कांग्रेस की सरकारों ने गंभीरता से हल करने की कोशिश नहीं की। चर्चा के दौरान विपक्षी दलों ने कश्मीर में आतंकवादी घटनाओं में इजाफे से लेकर सीमा पार गोलीबारी में बढ़ोतरी के मुद्दे पर सरकार को घेरा। जम्मू कश्मीर में राष्ट्रपति शासन लागू करने संबंधी प्रस्ताव का लोकसभा पहले ही अनुमोदन कर चुकी है। दरअसल जम्मू कश्मीर में राज्यपाल शासन के छह महीने पूरे होने के बाद राज्यपाल की सिफारिश पर गत 20 दिसंबर से राष्ट्रपति शासन लागू हो गया था।
माननीय गृह मंत्री जी, आपको भी मालूम है आज पीएचडी वाले जा रहे हैं। आपको एक डॉक्टर नौकरी छोड़ कर चला गया। आज डॉक्टरी के लिए कितने पैसे देने पड़ते हैं? पचास लाख, एक करोड़, और उसके बाद नौकरी छोड़ के वो मिलिटेंट बन जाए, इंजीनियरिंग छोड़ के मिलिटेंट जाए, law graduate, post graduate, PhD candidate militancy में जाए, तो this something wrong with the government of India.
आतंकवादी गतिविधियों की वजह से जो रोजी रोटी का मुख्य जरिया था कश्मीर का, टूरिज्म का, वो इतना एडवर्सली प्रभावित हुआ कि धीरे धीरे लोग निराश होने लगे।
हमारे कश्मीर में जब भी कोई अच्छी बात आती है, कश्मीरी जो है वो भरोसा करते हैं। हमारे अटल बिहारी वाजपेयी जी ने 2002 में लाल किले पे कहा कि हम कश्मीर में जो इलेक्शन है साफ शफाफ करेंगे। कश्मीरियों ने भरोसा किया।
जम्मू कश्मीर में शांति की बहाली के लिए जो भी इसके सुझाव होंगे वह सारे सुझाव मैं स्वीकार मैं स्वीकार करने के लिए तैयार हूँ, उसके आधार पर आगे बढ़ने के लिए तैयार हूँ। हमारी सरकार उसके लिए पूरी तरह से तैयार है। इसलिए यह कहना कि वहाँ पर इस प्रकार के हालात जो बने हुए हैं उसके हम लोग जिम्मेदार हैं, वो उचित नहीं होगा। विशेष परिस्थितियों में यह सब कुछ हुआ है। कुछ लोगों ने जानना चाहा है कि क्या इसके बाद आप वहाँ पर चुनाव कराने के लिए तैयार हैं कि नहीं है। चुनाव कराना तो ये इलेक्शन कमीशन का काम होता है, लेकिन मैं सदन को आश्वस्त करना चाहता हूँ, हम लोगों की तरफ से कहीं पर कोई बाधा नहीं है। इलेक्शन कमीशन, इलेक्शन कमीशन वहाँ चुनाव संपन्न कराने के लिए जितनी भी सिक्योरिटी फोर्सेस की आवश्यकता होगी, यदि वो मांगेगा तो सारी सिक्योरिटी फोर्सेस भी हम उसको मुहैया कराने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं।
बेहतर होगा कि अगर इतिहास में जाना है आजाद साहब, और अगर ब्लेम गेम में जाना है, तो मैं केवल आपको इतना कह दूं कि जब इतिहास फैसला करेगा कि कश्मीर के ऊपर डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी का दृष्टिकोण सही था या पंडित जवाहरलाल नेहरू का सही था, तो शायद बहुत बड़ी तकलीफ आपको होगी। लेकिन अगर आपको स्टेट्समैन बनना है और आपकी पार्टी को बनना है, तो कम से कम भविष्य की हम लोग सोचें।
लोकसभा से पारित हो चुके राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद संशोधन विधेयक को आज राज्यसभा से भी मंजूरी मिल गई। इसके तहत बीएड, डीएड और एमएड डिग्री धारकों को रिट्रोस्पेक्टिव मान्यता दी गई है, जिन्हें एनसीटीई से मान्यता प्राप्त नहीं थी। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा कि यह मौका सिर्फ एक बार ही मिला है और 14 लाख अध्यापकों को इससे मदद मिली है। उन्होंने बताया कि गुणवत्ता वाले शिक्षक तैयार करने के लिए सरकार शिक्षकों की ट्रेनिंग पर खास जोर दे रही है और इसके लिए जल्द ही एक नया विधेयक लाया जाएगा। इससे पहले कांग्रेस सांसद राजीव गौड़ा ने बिल पर चर्चा की शुरुआत की। दूसरे सदस्यों ने शिक्षकों और शिक्षा का स्तर सुधारने पर जोर दिया।
Who have an MPhil, those who have a PhD, who's trying to, who are trying to come and now teach in a school, and won't be able to because they have to go through two, three years of uh, teacher training certification. Well, the basic point is that some kind of a bridge course needs to be provided for these people who otherwise have training, who have very, very advanced training. So that's again something that the NCTE can introduce going forward.
किसी भी जगह अगर जांच के लिए कोई टीम जा रही है तो वो एक ही टीम रहनी चाहिए और वो टीम वो समय पर जाए और वहां पर जो जो भी कमियां हो वो पूरी करने की कोशिश करे। इससे क्या है कि जो लोग वहां एडमिशन ले रहे हैं उनको भी ये डर ना लगे कि इन्हें मान्यता मिलेगी या ना मिलेगी, उन्हें नौकरी कहीं खतरे में ना लगे। इसलिए मैं इस बिल का समर्थन करती हूँ।
आज जो प्राइमरी के टीचर हैं, प्राथमिक विद्यालयों के टीचर हैं, उनको समय समय पर कभी जनगणना की ड्यूटी में लगाया जाता है, कभी किसी ड्यूटी में लगाया जाता है, क्योंकि प्राथमिक विद्यालयों में ज़्यादातर देश के गरीब लोगों के बच्चे पढ़ते हैं, एस टी OBC के, उनकी शिक्षा इससे प्रभाव होती है।
Right.
तो इसलिए उन अध्यापकों की शिक्षा उनको बढ़ाया जाए और उनको उस काम में न लगाया जाए, सिर्फ पढ़ाई पे लगाया जाए।
Right.
इंटीग्रेटेड बीएड की कल्पना रखी है और उसकी तैयारी कर रहे हैं। इंटीग्रेटेड बीएड के आज जो कोर्सेज चल रहे हैं उसमें केवल हनुमंतैया जी थोड़े लोग हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि इंटीग्रेटेड बीएड पूरा शुरू नहीं हुआ है। अब हम आगे से केवल इंटीग्रेटेड बीएड को ही मान्यता देंगे। 2020 से लेकर तो आगे सभी नेक्स्ट ईयर से एप्लीकेशन इसी साल मंगाएंगे।
राज्यसभा ने आज निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार संशोधन विधेयक सर्वसम्मति से पारित कर दिया। इसके तहत अब बच्चों को पांचवीं और आठवीं की परीक्षा में पास नहीं होने पर उसी कक्षा में रोका जाएगा। पहले शिक्षा के अधिकार के तहत दसवीं बोर्ड के पहले किसी भी बच्चे को किसी भी कक्षा में रोका नहीं जाता था। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा कि बच्चों को दो महीने के अंदर उस कक्षा में एक बार फिर परीक्षा में बैठने का अवसर दिया जाएगा, लेकिन उसमें भी विफल होने पर उन्हें अगली कक्षा में नहीं जाने दिया जाएगा। प्रकाश जावड़ेकर ने कहा कि ये छात्रों के अंदर प्रतिस्पर्धा को बढ़ाने के लिए किया जा रहा है।
कि सभी लोग जब शिक्षा की चर्चा करते हैं तो रोज एक बताते हैं कि पांचवी के छात्र को तीसरी का गणित नहीं आता, आठवीं के छात्र को छठी का पाठ पढ़ने नहीं आता। अगर ये लर्निंग आउटकम्स है तो ये क्यों है, इसका अध्ययन हुआ। और सभी एक मिनट, सभी राज्यों ने, सभी राज्यों के शिक्षा मंत्री बैठे, दो दिन बैठे, और 25 राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने के मैसेज लेकर आए थे।
Please, please.
शिक्षा मंत्री सभी पार्टी के थे, और केब मीटिंग में सबने कहा कि हमें ये बदलाव चाहिए और इससे हमें परमिशन चाहिए। चार राज्यों ने कहा कि नहीं, we are okay with no detention. तो मैंने ये उपाय किया कि भाई ये राज्यों पर हम छोड़ेंगे। So this bill is nothing but to give states power.
कम से कम पढ़ने लायक शिक्षा और साक्षर होना बहुत जरूरी है। मैं इस बिल का पूरी तरह से समर्थन करती हूँ और मंत्री जी को धन्यवाद देती हूँ कि उन्होंने इतना अच्छा बिल लाया। आदिवासी स्कूलों में बच्चे ठीक है पढ़ाई में आठवीं तक पास हो जाते हैं, लेकिन और भी विविध कला होती है, चाहे वो तीरंदाजी हो, उसमें आदिवासी बच्चे देश में भी नाम रोशन करते हैं, अन्य प्रतिभा को भी बढ़ने का अवसर मिलता है। मैं इस बिल के समर्थन के साथ धन्यवाद देती हूँ। धन्यवाद।
लोकसभा में शीतकालीन सत्र के दौरान लगातार कार्यवाही बाधित करने वाले सांसदों पर आज भी लोकसभा अध्यक्ष सुमित्रा महाजन ने कार्रवाई की। उन्होंने आज एआईएडीएमके और टीडीपी के 21 सांसदों को चार बैठकों के लिए निलंबित कर दिया। इन सदस्यों पर नियम तीन सौ चौहत्तर ए के तहत कार्रवाई की गई। निलंबित किए गए सभी सदस्य वेल में आकर लगातार सदन की कार्यवाही में गतिरोध पैदा कर रहे थे। लोकसभा अध्यक्ष ने सदन के कामकाज को बाधित करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए दो दिनों में कुल 45 सांसदों को निलंबित किया है। बुधवार को भी एआईएडीएमके के 24 सांसदों को सत्र की बाकी बची बैठकों के लिए निलंबित किया गया था। आज गतिरोध जारी रहने पर कई बार स्थगन के बाद कार्यवाही दिन भर के लिए स्थगित कर दी गई।
I warn you. Now I will name you otherwise. I again warn you. I, I name you.
Now, you have come to the bell of the house and you are abusing the rules of the house by persistently and willfully obstructing the business of the house by your willful and persistent obstruction. Grave disorder is being occasioned. I am therefore constrained to name you. Those the name under Rule 374A, all the names I have read here, therefore stand automatically suspended from the service of the House for four, four consecutive days. Sittings in terms of provision of rule, consecutive sittings in terms of provision of Rule 374A. They may forthwith withdraw from the precincts of the House.
आगे बढ़ते हैं। भारत की महानता ज्ञान विज्ञान में तो है ही, लेकिन इसका असली मकसद साइंस, टेक्नोलॉजी और इनोवेशन को समाज से जोड़ने का है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज भारतीय विज्ञान कांग्रेस एसोसिएशन की तरफ से आयोजित कार्यक्रम के दौरान कहा कि वैज्ञानिकों की प्रतिबद्धता से देश आज भी बहुत कुछ सीख रहा है। प्रधानमंत्री ने जोर देते हुए कहा कि विज्ञान का लक्ष्य दो उद्देश्यों को प्राप्त करने से पूरा होता है, सघन ज्ञान का सृजन और इस ज्ञान को सामाजिक आर्थिक भलाई में लगाना। प्रधानमंत्री ने इको प्रणाली की खोज को बढ़ावा देने के साथ नवाचार और स्टार्टअप पर भी ध्यान देने की जरूरत बताई।
जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान, जय अनुसंधान।
गुरुवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Jalandhar में लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी में 106वां भारतीय विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन किया।
Indeed the pursuit
इस मौके पर उन्होंने कहा, न्यू इंडिया की जरूरतों को पूरा करने के लिए कई क्षेत्रों में विस्तार की जरूरत है, जिन्हें विज्ञान की मदद से पूरा किया जा सकता है। प्रधानमंत्री ने कहा कि कृषि के क्षेत्र में कम कीमत पर तकनीक का कारगर इस्तेमाल कैसे किया जा सकता है, इस पर फोकस करना होगा।
अब आज के समय की मांग है कि इन सारे आविष्कारों के साथ sensor technology, drone, satellite imaging और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को एक पैकेज बनाकर अपने किसानों की मदद की जाए। इस मदद के जरिए हमारे किसान अपनी फसल, अनाज, सिंचाई, फर्टिलाइजर, ट्रांसपोर्ट और पेस्टिसाइड से जुड़े तमाम फैसले आज के वैज्ञानिक तरीकों की मदद से ले सकेंगे।
प्रधानमंत्री ने कहा कि देश जिस तरह ईज ऑफ़ डूइंग बिज़नेस में आगे बढ़ रहा है, उसी तरह से ईज ऑफ़ लिविंग में भी आगे बढ़ना होगा। उन्होंने कहा कि आज के दौर में हमें सिर्फ़ प्रतिस्पर्धा नहीं करनी, बल्कि श्रेष्ठता भी दिखानी होगी। प्रधानमंत्री ने कहा कि हमें अनुसंधान के निष्कर्षों को उस स्तर पर ले जाना है जिससे दुनिया उसके पीछे चले।
चाहे क्लाइमेट चेंज की बात हो या फिर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की, पॉपुलेशन डायनेमिक्स की हो या फिर बायोटेक्नोलॉजी और डिजिटल मार्केट प्लेस की, आज इसी इकोसिस्टम के जरिए हम अपने देश के टैलेंट पूल के पोटेंशियल का फायदा उठा सकते हैं। अगर हमें आने वाले समय में नॉलेज सोसाइटी के वर्ल्ड लीडर की कतार में खड़ा होना है तो देश को अपनी रिसर्च क्षमता बढ़ाने के लिए हर संभव काम करना होगा। हमें
इसके अलावा प्रधानमंत्री ने यह भी कहा कि साल 2018 विज्ञान के क्षेत्र में भारत के लिए शानदार रहा। उन्होंने कहा कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र यानी इसरो ने एक के बाद एक कामयाबियों के शिखर को छुआ। प्रधानमंत्री ने उम्मीद जताई कि भारत का महत्वाकांक्षी मिशन गगनयान सही समय पर पूरा होगा।
साल 2022 तक तीन भारतीयों को अपने गगनयान में ही अंतरिक्ष में भेजने की तैयारी जोर शोर से चल रही है। इसरो ने इसके लिए एक विशेष टेक्नोलॉजी क्रू एस्केप सिस्टम का डेमोन्स्ट्रेशन भी किया है। मुझे अपने वैज्ञानिकों पर पूरा भरोसा है कि गगनयान का हमारा सपना तय समय में पूरा होगा। हमें
तीन से सात जनवरी तक चलने वाली इंडियन साइंस कांग्रेस में देश विदेश से तीस हज़ार वैज्ञानिक और रिसर्च क्षेत्र से जुड़े लोग शिरकत कर रहे हैं। सम्मेलन का इस बार का विषय भविष्य का भारत, विज्ञान और प्रौद्योगिकी है। पाँच दिन तक चलने वाले इस कार्यक्रम में विज्ञान और प्रौद्योगिकी पर चर्चा के लिए 100 से ज़्यादा सत्र आयोजित किए जाएँगे। भारतीय विज्ञान कांग्रेस एसोसिएशन हर साल इस कार्यक्रम का आयोजन करता है। अरुणा ठाकुर, Rajya Sabha TV.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल मणिपुर और असम का दौरा करेंगे। इस दौरान प्रधानमंत्री मणिपुर में अनेक योजनाओं का उद्घाटन करेंगे और आधारशिला भी रखेंगे। प्रधानमंत्री विभिन्न परियोजनाओं का उद्घाटन करने के लिए पट्टिका का अनावरण करेंगे। इन परियोजनाओं में मोरेह में एकीकृत चेक पोस्ट, दोलाईथाबी बैराज परियोजना, साउबांग में एफसीआई खाद्य भंडारण गोदाम, थंगल सुरुनगंध में इको टूरिज्म कॉम्प्लेक्स और विभिन्न जल आपूर्ति योजना शामिल हैं। प्रधानमंत्री 400 किलोवाट की double circuit Silchar Imphal line भी देश को समर्पित करेंगे। इनके अलावा प्रधानमंत्री
धनन मंजूरी विश्वविद्यालय, इम्फाल की संरचना विकास, खेल सुविधाएँ जैसी परियोजनाओं की आधारशिला भी रखेंगे और इम्फाल पूर्व जिले में हाप्ता कांजईबुंग में लोगों को संबोधित करेंगे। प्रधानमंत्री का असम में सिलचर के रामनगर में जनसभा को संबोधित करने का कार्यक्रम भी है। बैड लोन के मामलों में राष्ट्रीय कंपनी विधि न्यायाधिकरण यानी एनसीएलटी के जरिए छियासठ मामलों का निपटान किया गया है और इनमें से करीब अस्सी हजार करोड़ रुपए के पुराने फंसे कर्ज की वसूली की जा चुकी है। केंद्रीय वित्त मंत्री अरुण जेटली ने आज फेसबुक ब्लॉग के जरिए ये बात कही। उन्होंने बताया कि अगले साल मार्च तक और सत्तर हजार करोड़ रुपए रिकवर किए जाने की उम्मीद है। इनमें भूषण पावर एंड स्टील और एस्सार स्टील जैसे बारह बड़े मामले निपटान के अंतिम चरण में हैं। कांग्रेस पर निशाना साधते हुए उन्होंने कहा कि कांग्रेस ने कमर्शियल इंसॉल्वेंसी को हल करने की पुरानी व्यवस्था की विरासत को पीछे छोड़ा, लेकिन एनडीए सरकार ने नॉन परफॉर्मिंग लोन को रिकवर करने के लिए तेजी से काम किया। उन्होंने कहा कि मौजूदा सरकार ने ऐसे मामलों से निपटने के लिए इंसॉल्वेंसी एंड दिवालिया कोड लागू किया। अरुण जेटली ने कहा कि नेशनल कंपनी लॉ ट्राइब्यूनल के पास 2016 के आखिर में कॉर्पोरेट इंसॉल्वेंसी के मामले पहुंचने शुरू हुए और अब तक 1322 मामले सुनवाई के लिए स्वीकार किए गए हैं। उन्होंने बताया कि करीब साढ़े चार हजार मामलों को सुनवाई से पहले शुरुआती स्तर पर ही निपटा दिया गया है। इन मामलों में दो लाख करोड़ रुपए से ज्यादा की राशि का निपटान होने का अनुमान है, जबकि छियासठ मामलों को न्यायिक प्रक्रिया के बाद हल किया गया है। 260 मामलों में संपत्ति बेचकर कर्ज वसूली का आदेश दिया गया है। कांग्रेस के राज्यसभा सांसद और पार्टी महासचिव अहमद पटेल को सुप्रीम कोर्ट से झटका लगा है। सुप्रीम कोर्ट ने उनकी याचिका खारिज करते हुए राज्यसभा में उनके निर्वाचन को लेकर गुजरात हाईकोर्ट में चल रहे मामले का सामना करने को कहा है। अहमद पटेल ने गुजरात हाईकोर्ट में चुनाव याचिका में सुनवाई आगे बढ़ाने के आदेश को चुनौती दी थी। बीजेपी के उम्मीदवार बलवंत सिंह राजपूत ने 2017 में राज्यसभा चुनाव के दौरान कांग्रेस के बागी विधायकों के दो मतों को अवैध करने के चुनाव आयोग के फैसले पर सवाल उठाया था और इसे गुजरात हाईकोर्ट में चुनौती दी थी। कोर्ट में लंबे समय से अटके अयोध्या भूमि विवाद मामले में सुप्रीम कोर्ट सुनवाई को लेकर कल फैसला करेगा। सुप्रीम कोर्ट सुनवाई की प्रक्रिया और तारीखों को तय करेगा। कोर्ट उन याचिकाओं पर भी फैसला सुना सकता है जिसमें ये मांग की गई है कि अलग तय समय में सुनवाई नहीं होती है तो कोर्ट अपने आदेश में कारण बताए कि एक तय समय में सुनवाई आखिरकार क्यों नहीं हो सकती।
सुप्रीम कोर्ट में तकरीबन आठ साल से लंबित अयोध्या भूमि विवाद मामले पर कौन सी बेंच सुनवाई करेगी, इस बारे में मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई की अध्यक्षता वाली पीठ शुक्रवार को फैसला लेगी। साथ ही जल्द और रोजाना सुनवाई की मांग वाली अर्जी पर भी निर्णय लिया जा सकता है। अयोध्या भूमि विवाद को लेकर सुप्रीम कोर्ट में साल 2011 में इलाहाबाद हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ याचिका दायर की गई। अब इस मामले में लोगों को जल्द फैसले की आस है।
अयोध्या मामले में दो प्रेयर कोर्ट से मांगा है। एक प्रेयर है कि जो सात साल से ये जो प्रोसीडिंग पेंडिंग है, इसको टाइम बाउंड मैनर में इसको सुना जाए और जितना जल्दी हो सके इसका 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 जो है ऑर्डर पास किया जाए। दूसरा प्रेयर मैंने मांगा है कि कोई भी ऑर्डर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट जब पास करती है तो उसमें रीजन देने की आवश्यकता है, क्योंकि पूरा देश सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को पढ़ता है, सुनता है और इससे जो है इसको इसको एग्जाम्पल मानता है।
हाल ही में एक इंटरव्यू में प्रधानमंत्री ने राम मंदिर मामले में कहा था कि कानूनी प्रक्रिया पूरी होने के बाद ही सरकार कोई कदम उठाएगी। उन्होंने ये स्पष्ट किया था कि राम मंदिर का निर्माण संविधान के दायरे में होगा।
मैं जो कहता हूँ, कोर्ट के अंदर कांग्रेस के वकील जो अड़ंगे डालते हैं वो बंद हो, न्याय की प्रक्रिया को न्याय के तरीके से चलने दिया जाए, उसको राजनीति के तराजू से न तोला जाए और मामला न्यायपालिका में है उसको पूर्ण किया जाए। न्यायपालिका से आने के बाद सरकार की जिम्मेवारी जहाँ शुरू होती है, हम पूरी तरह प्रयास करने के लिए तैयार हैं।
अयोध्या विवाद में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने 30 सितंबर 2010 को फैसला सुनाया था, जिसके मुताबिक विवादित जमीन को तीन बराबर हिस्सों में बांटने का निर्देश दिया गया था। कोर्ट ने कहा था कि जिस जगह रामलला की मूर्ति है उसे रामलला विराजमान को दिया जाए, वहीं सीता रसोई और राम चबूतरा वाला हिस्सा निर्मोही अखाड़े को दिया जाए, जबकि बाकी की एक तिहाई जमीन सुन्नी वक्फ बोर्ड को दी जाए। लेकिन सहमति नहीं बनने पर रामलला विराजमान और हिंदू महासभा ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की थी। इसके बाद सुन्नी वक्फ बोर्ड ने भी सुप्रीम कोर्ट में हाई कोर्ट के फैसले को चुनौती दी थी। बाद में इस मामले में कई और पक्षकारों ने याचिकाएं लगाई। सुप्रीम कोर्ट ने 9 मई 2011 को इस मामले में हाई कोर्ट के आदेश पर रोक लगाते हुए मामले की सुनवाई करने की बात कही थी।
देखिए, इस मुद्दे पर तो मेरे समझ से अगर डे टू डे हियरिंग अगर सुना जाता तो ये देश के हित के लिए होता। बहुत सारे ऐसे मैटर आए हैं जो मैटर जो है बहुत दो साल, तीन साल, चार साल के अंदर जो है उसको वो जो है वो उसको डिसाइड कर दिया गया। अगर इस मुद्दे को त्वरित अगर न्याय देती है तो निश्चित रूप से यह जनमानस का आदर होगा और सुप्रीम कोर्ट की भी प्रतिष्ठा लोगों के नज़रों में बढ़ेगी।
अयोध्या भूमि विवाद 1950 में शुरू हुआ था, जो अभी तक चला आ रहा है। इन सात दशकों में कई सरकारें बदली और उनका रुख भी बदला, लेकिन लोगों का इंतजार अब भी जारी है। विपिन चौहान की रिपोर्ट, Rajya Sabha TV.
तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।